सो फानली यामा ने अपनी R15 वर्जन 4 का नया 2024 मोडल को लॉंच कर दिया है जिस पर कमपनी अब आप लोग को नया कलर एंड ग्राफिक्स भी ओफर कर रही है तो आज किस वीडियो पर दोस्तों मैं आप लोग को इसी R15 वर्जन 4 का नया 2024 मोडल के बारे में कमपली डीटिल से जानकारी देने वालाओं की पहले मुकाबले दोस्तों क्या कुछ चेंजेस और अपडेट किया गया है अब यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता दू कि Yama Company अपने R15 वर्जन 4 पे अब आप लोग को एक नया कलर का उप्शन दे रही है जो कि दोस्तों यह है Matte Gray कलर जिस पर कि दोस्तों आप लोग को जहा है Pink कलर के साथ जहा है थोड़ा बहुत Blue कलर का भी यहाँ पर Graphics देखने को मिल रहा है साथी साथ दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोग Spike के Alloy Wheels को देखें तो यह दोस्तों आप लोग को Pink कलर में ही दिया गया है जो कि देखने के मामनेम दोस्तों बहुत यदा है Act Active लग रहा है लाइक यहाँ पर दोस्तों बलू कलर के बहुत देखें तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग को अब Sky Blue कलर का यह Graphics देखने को मिल रहा है और इसके अलाव दोस्तों आप लोग ये red color देख रहे हैं यहाँ पर दोस्तों आप लोग को gold के साथ जो है थोड़ा बहुत black color का भी यहाँ पर graphics देखने को मिल रहा है तो mainly दोस्तों इन दोनों color option पर जो है यही चिंजिस किया गया है इसके अलाव दोस्तों सभी चीज़ें आप लोग को exactly पहले एक्टराई similar देखने को मिल रही है चाहे दोस्तों आप लोग features देख ले या फिर engine वगरा देख ले वो सभी चीज़ें आप लोग को exactly पहले एक्टराई देखने को मिल रही है प्राईसिंग के बारें बताओं तो R15 version 4 का जो red color है दोस्तों इसका price 182,000 एक्टराई रखी गई है तो कि आप लोग को ये नया color कैसा लगा नीचे को इन बॉक्स पे अपना opinion जरू लिखेगा और इस वीडियो को भी दोस्तों अब हम लोग फिलाल end करते हैं तो आई होब आप लोग को ये जो वीडियो है या आप लोग को पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देजेगा चैनल पर अगर आप लोग पहली बारा हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देजेगा तो इस वीडियो में दोस्तों फिलाल इतना ये मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन वंद मातरम and also right save